अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Dastarkhwan. आज हम बनाएंगे dal tadka zeera rice. ये हम दाल ले लेंगे। 1 cup dal ली हमने, ये arhar dal है, इसे तूर दाल भी कहते हैं। और आधा cup लेंगे हम मूंग की दाल। और ये दोनों दाल को धो लेंगे अच्छे से 2-3 पानी में, और फिर उसके बाद हम इसे आधे घंटे के लिए भिगा देंगे। ये देखिए, इस तरह से हम अच्छे से धो लेंगे। ये बिना पॉलिश वाली दाल है। ये दाल बहुत अच्छी होती है खाने में। आप भी जब लीजिए तो बिना पॉलिश वाली ही लीजिए। ये 1 cup चावल है, इसको भी हम अच्छे से धोकर भिगा देंगे, जिससे इसकी सारी डस्ट वगैरह निकल जाए। ये देखिए, हम 2-3 पानी में इसको धो लेते हैं। ये हमने चावल धो लिया। अब हम इसे भिगा देंगे आधे घंटे के लिए। इसको भी भिगाना है हमें। ये देखिए, अब हम एक प्रेशर कुकर में ये दालें डालेंगे और पानी डालेंगे इतना कि दाल गल जाए, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। ये अंदाज से हम पानी डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 tea spoon haldi, 3 हरी मिर्च काट कर डाल देंगे। आप हरी मिर्च वगैरह अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। और थोड़ा सा हम तेल डालेंगे इसमें। अब लिड लगाकर हम इसे चढ़ा देंगे। ये देखिए, फ्लेम फुल है। फुल फ्लेम पर हम एक विसल लेंगे और स्लो पर एक लेंगे, क्योंकि दाल हमारी भीगी हुई है, जल्दी गल जाएगी। ये देखिए, दाल हो गई हमारी। प्रेशर बंद कर दिया हमने। अब एक पैन में हमने 1 table spoon oil डाला। oil हो गया हमारा। अब एक तेज़ पत्ता और 1 tea spoon zeera डालेंगे। ये देखिए, ज़ीरा हमारा क्रैकल्स करने लगा है। अब हम इसमें चावल डाल देंगे। ये चला लिया हमने अच्छे से। अब हम इसमें चावल डाल देते हैं। चावल हमारे भीगे हुए थे, हमने पानी निकाल दिया इसका। ये देखिए, इसको बहुत हल्के हाथों से चलाना है, नहीं तो चावल टूट जाएंगे, क्योंकि हमने पहले से भिगाया था।
ये देखिए, अब हम इसमें पानी डालेंगे, डेढ़ कप पानी डालेंगे हम इसमें, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, डबल पानी नहीं डालना हमें। और अगर आप फ़ौरन बनाएं तब आप डबल पानी डालिए। ये देखिए, चावल भिगाने से बहुत सॉफ्ट बनते हैं, इसलिए कोशिश करिए कि आप भिगाकर ही चावल बनाया करिए। अब हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे नमक मिलाकर और फिर हम लिड लगाएंगे। ये देखिए, ज़्यादा नहीं चलाना है, इसमें हम बॉयल आने देंगे। ये मिक्स कर दिया हमने, आप देख रहे हैं हम बहुत हल्के हाथों से इसको मिक्स कर रहे हैं। अब इसमें अच्छे से बॉयल आ जाए। ये देखिए, बॉयल आना शुरू हो गया है। अब हम इसमें लिड लगा देंगे और हमें इसे तब तक नहीं चलाना या खोलना है जब तक इसका पानी ना सूख जाए। ये देखिए, अच्छे से बॉयल आ रहा है। अब हम फिर से लिड लगा दिया था हमने। अब ये चावल का पानी सूख गया है, इसको हमने दम पे कर दिया है, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। अब हम चेक कर लेते हैं, दो तीन मिनट हो गया। ये देखिए, हमारे चावल खिले खिले बने हैं और इसको हम इसी तरह से चेक करके लिड लगा देंगे और फ्लेम अब हमने ऑफ कर दी है क्योंकि चावल हमारा पक चुका है। दाल चेक कर लेते हैं। ये देखिए, दाल हमारी हो गई है, बहुत ज़्यादा नहीं घुटी है, हमको ऐसे ही चाहिए था। अब हम इसमें अंदाज से पानी मिलाएंगे क्योंकि दाल अभी गाढ़ी है, तो हम इसमें पानी ऐड कर देते हैं। मूंग की दाल मिलाने से ये arhar की dal को अच्छी बाइंडिंग देती है। सिर्फ arhar की dal बनाओ तो उसमें थोड़ा पानी रहता है, पानी सेपरेट हो जाता है, अच्छे से मिक्स नहीं होती है वो। ये देखिए, अब हमने घी डाला, फ्लेम ऑन कर दी थी, कढ़ाई चढ़ा दी हमने फ्लेम पर, दो table spoon ghee डाला।
अब हम इसमें 1 टीस्पून ज़ीरा डालेंगे। ये ज़ीरा हमारा क्रैकल्स करने लगा। अब हमने लहसुन डाल दिया। 5-6 कलियां थी, इसको हमने बारीक काट लिया था। कुछ सेकंड चलाकर हम इसमें प्याज डालेंगे। ये 3 खड़ी लाल मिर्च है, इसको डाल दी हमने। फिर प्याज डालेंगे हम इसके बाद। ये देखिए, अब हम प्याज डाल देते हैं। ये एक मीडियम साइज प्याज था। अगर आप प्याज और लहसुन ना खाते हो तो आप अदरक डाल सकते हैं। और इसके साथ ये हमारा ब्राउन कर लेंगे हम इसको, थोड़ा कलर अच्छा हो जाए। ये देखिए, प्याज और लहसुन हमारा हो गया है। अब हम इसमें एक टमाटर डालेंगे। ये बड़ा टमाटर है। अब हम इसको अच्छे से चला लेंगे। टमाटर हमारे गल गए हैं और घी भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें दाल मिक्स करेंगे। ये देखिए, दाल मिक्स कर दी हमने। अब इसमें बॉयल आने देंगे। इसकी खुशबू बहुत बेहतरीन आ रही है घी की और तड़के की। ये अब हमने लिड लगा दी। अब नमक डालेंगे। नमक हमने पहले नहीं डाला था। 1 टीस्पून भर के हमने नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक लीजिए। अब हमने एक पैन चढ़ाया। पैन में 2 table spoon ghee डालेंगे, क्योंकि हमें डबल तड़का लगाना था, इसलिए अब हम इसको दोबारा तड़का लगाएंगे। ये घी हमारा हो रहा है, गरम हो गया है। अब हाफ टी स्पून ज़ीरा डालेंगे हम, क्योंकि पहले भी हमने ज़ीरा डाला है बघार में। और 1/4 टी स्पून हमने इसमें हींग डाली, पाउडर हींग है ये। और हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला। ये देखिए, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। फ्लेम ऑफ कर दी थी हमने, नहीं तो जल जाएगी मिर्च। अब हम दूसरा तड़का भी लगा देते हैं। ये देखिए कितना अच्छा शानदार कलर आया है। अब हम धनिया डाल देंगे, कुछ हरी धनिया। ये देखिए, इस तरह से हम धनिया डाल देते हैं। अगर आपको मेरी ये डिश अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।
अब हम इसे भी भिगा देते हैं। ये देखिए, ये हमने भिगा दिया। अब ये दाल ले लेंगे हम एक प्रेशर कुकर में और हम पानी डाल लेंगे।